सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। आज हम कार्तिक महात्म्य का चौदहवां अध्याय पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं कार्तिक महात्म्य का चौदहवां अध्याय। राजा पृथु कहने लगे कि हे नारद जी, आप सर्वज्ञ हैं, इसलिए संतान की वृद्धि करने वाला तथा सब प्रकार सुख देने वाला कोई व्रत कहिए। तब नारद जी ने कहा कि हे राजन, इसके लिए मैं महाविद्या, महामाया, महामेधा, महासरस्वती, महामोहा, महादेवी, महाईश्वरी तथा सर्व ईश्वरी अहोई देवी का व्रत तुमसे कहता हूँ। राजा ने कहा, महाराज, यह व्रत कब और कैसे किया जाता है? तब यह अहोई देवी कैसे उत्पन्न हुई? तब नारद जी कहने लगे कि एक समय में कलयुग में बड़ा भारी दुर्भिक्ष पड़ा और महामारी से बहुत सी अकाल मृत्यु हुई। तब सब लोग एकत्रित होकर उस विपत्ति के निवारण का उपाय सोचने लगे। अंत में निश्चय कर कार्तिक कृष्ण सप्तमी को सबने व्रत रखा। व्रत करते समय सायकाल चामुंडा देवी हाथ में मुंड लिए प्रकट हुई और कहने लगे कि हम रुद्र सहित विहार करने के लिए यहाँ पर आ गए, परंतु सारे संसार में पाप छाया हुआ है। ब्राह्मण, वेदहीन, क्षत्रिय असमर्थ है तथा वैश्य और शूद्र धर्म रहित हो गए। स्त्रियों ने पतिव्रत धर्म छोड़ दिया है, इसलिए सब लोग अहोई देवी का व्रत करें। कार्तिक कृष्ण सप्तमी और अष्टमी को बाल, वृद्ध और रोगियों को छोड़कर सबको यह व्रत करना चाहिए। सारे दिन भोजन ना करके सायकाल अहोई देवी, जो कि मेरा ही नाम है, पूजन करना चाहिए। अपने मकान को गोबर और मिट्टी से लिपे, द्वार पर चार रंगों काला, पीला, हरा और लाल से मेरी मूर्ति बनावें। अच्छे सुंदर पकवान बनाकर मेरी पूजा करे। तभी एक धीवर की स्त्री कहने लगे कि हे माता, हम नीच लोगों का कर्तव्य भी बतलाएं। तब देवी ने कहा कि तुम लोग मेरे भक्त हो, सो सब लोग मेरा पूजन करके तेरी संतान को पूजेंगे तो उनकी पूजा सफल होगी, अन्यथा नहीं। मेरी पूजा के बाद कुम्हारिन तथा मालन की पूजा होगी। ऐसा कहकर देवी अंतर ध्यान हो गई। नारद जी कहने लगे कि हे राजन, इस प्रकार देवी के कथानुसार सबने व्रत और पूजन किया तो सबके संकट दूर हो गए और सारा संसार सुखी हो गया। राजा पृथु ने श्री नारद जी से पूछा कि हे मुने, कार्तिक मास तथा एकादशी तिथि सबसे उत्तम क्यों मानी गई है? तब नारद जी कहने लगे, हे राजन, जो प्रश्न तुमने आज मुझसे पूछा है वही प्रश्न एक समय श्री सत्यभामा ने भी किया था और जो कुछ उत्तर श्री कृष्ण जी ने सत्यभामा को दिया था वही मैं तुमसे कहता हूँ। एक समय श्री सत्यभामा जी ने कृष्ण जी से पूछा कि भगवान, जब सभी मास और तिथियां बराबर हैं तब उनमें कार्तिक मास व एकादशी तिथि उत्तम क्यों मानी गई है? तब कृष्ण जी ने कहा कि हे प्रिय, समुद्र का पुत्र शंख नाम वाला एक दैत्य था। वह दैत्य इतना बलवान था कि उसने इंद्र आदि देवताओं को स्वर्ग से निकालकर उनका स्थान स्वयं ले लिया। सब लोग उसके डर के मारे अपने बाल बच्चों सहित पर्वतों की कंधाओं पे चले गए।
तब उस दैत्य ने सोचा कि मैंने देवताओं का स्थान तो ले लिया, लेकिन वे जीते नहीं गए। सो ऐसा प्रतीत होता है कि देवता वेद मंत्रों से ही बलवान है, इसे मंत्रों वेदों को हर ले आऊं। जब उसने ऐसा विचारा तो वे डर के मारे समुन्द्र में चले गए। तब ब्रह्मा आदि सब देवता संसार को वेदहीन समझकर भगवान विष्णु की शरण में गए और उनको जगाने के लिए गीत वाद्य आदि क्रियाएं की। भगवान के जागने पर आह्वान, आसन, पाद्य, अर्घ्य, आचमन, स्नान, वस्त्र, यज्ञोपवीत, चंदन, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, पान, प्रदक्षिणा और नमस्कार, इन सब सामग्रियों से भगवान का पूजन किया। तब भगवान प्रसन्न होकर देवताओं से कहने लगे कि हे देवताओं, हम तुमसे अति प्रसन्न हैं। अंत शंख आदि दैत्यों को मारकर चारों वेदों को ले आएंगे, परंतु आज से वेद बीज मंत्रों से कार्तिक मास में जल में रहेंगे। अत कार्तिक मास में जो कोई जल में स्नान करेगा उसको यज्ञ के अंत में समान फल मिलेगा और उसके समस्त विघ्न दूर हो जाएंगे। आप लोगों ने क्योंकि एकादशी के दिन हमको जगाया है, अतएव सब तिथियों में एकादशी अधिक मान्य होगी। कार्तिक तथा एकादशी के व्रत हमको अति प्रिय हैं। नारद जी कहते हैं कि हे राजन, इतना कहकर भगवान मच्छ मछली का रूप धारण कर विंध्याचल में निवास करने वाले कश्यप जी की अंजुली में आ गए। कश्यप जी ने उसको कमंडल में डाल दिया। जब कमंडल भर गया तो मत्स्य रूप होकर भगवान कहने लगे कि हमको कोई बड़ा स्थान दो। तब कश्यप जी ने घड़ा दिया। घड़ा भी भर गया तो उन्होंने कुएं में छोड़ दिया, परंतु भगवान धीरे धीरे बढ़ते रहे तो कश्यप जी ने उनको समुद्र में डाल दिया। जब भगवान समुद्र में भी बढ़ने लगे तब मत्स्य अवतार भगवान शंखासुर दैत्य को मारकर बद्री नारायण के आश्रम पर आए। यहाँ आकर भगवान ने देवताओं से कहा कि हमने शंखासुर को मार दिया है। साथ ही ऋषियों से कहा कि आप लोग जाकर समुद्र में से वेदों को ढूंढ लो, तब हम देवताओं सहित प्रयाग में निवास करेंगे। तब ऋषियों ने वेदों के छह अंगों छंद, व्याकरण, कोश, वैदिक, ज्योतिष और स्मृति सहित तपोबल द्वारा समुद्र में ढूंढ निकाला। जिस वेद को जो भाग जिस ऋषि को मिला तब से वह भाग उस ऋषि का माना गया। फिर सब ऋषि इकट्ठे होकर देवताओं के पास आए। तत्पश्चात ब्रह्मा आदि देवताओं ने यहाँ पर अश्वमेध यज्ञ किया। तब से प्रयाग तीर्थराज कहा जाने लगा। यहाँ पर स्नान यज्ञ आदि करने से अनेक जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। इस प्रकार कार्तिक महात्म्य का चौदहवां अध्याय समाप्त हुआ। अगर आपको ये मेरे अध्याय पढ़ते हुए अच्छे लगे हैं, मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना और हाँ, जो छोटी सी घंटी है ना उसको तो ज़रूर दबा देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार।